नानक सिंग दा नोवल है पाप दी खटी पाप कमाम देयां तेरा कोई ना बेली राँ पहला अंग पंजाब दे उग्ये शैर ते सिखां दी महांतीरत सिर्यम्रिस सर्तों सर्त कोदी दूरी उत्ते इस सान कोण वाले जनाले दी सडक दे राजा संसी नामे एक बड़ा तकड़ा पिंड है एस पिंड दे एक बड़े परसिद सर्दार जिना दा नाम सर्दार रशपाल सिंग है लाग पास ते लाखेचों बड़े तनी पुर्शान ते इना दा नाम दूर दूर तोड़ी वज्जया होया है सरदार होरी सरकार दे पूरे खैर खुआं ते पुराने वफादारा मिच्चों हन इस करके इनानू सिरकार वलनू कई खताबते बहुत सारे मुरब्य मिले होया फेर वी कारदे कामकार ले इनाने बहुत थोड़े नौकर रखे होय हैं जिना चो पान नाम दा एक अनात बालक वी सी एस पेंड़ चो सनाथ बालक ते उदे मां पे उनू कोई नीसी जानदा पर उसे पेंड़ दी एक फकेर नी उनू पता नी कित्थों चोकले आई सी उदी जबानों सुने आयें के एस जंगल च बालन लकडान चुनन गई नू एक रेद दे टिबे उते लीरां चुबले टेया हुया ए तेन चौन देनां दा जम्या हुया लबासी एस बुड़ी ने पान नू पाल प्रोस के वड़ा कीता जदो नात बारां बरेंदा हुया तो उस बुड़ी दे कैन ते सरदार रश पाल सिंग हुरा उस मुड़े नू मज़ियां चारण ले रख लेया पर उबाल के इस काम चे ना हुश्यार निकलेया के सरदार ओरां उनू फसलां दी देख पाल ले नियत कर लेया हुली हुली मुड़ा इस काम चे ना तगड़ा हो गया के सरदार ने उनू सारे पिंड़ दी जीमीदारी देखन पा लणदा सारा पारसों अप देता अनाथ पाने ना काम करदा दिन रात बलद वांग हर काम ची जुता रेंदा सी के दुझे नोकर वा पई वा अखे बिना नई संदै सकले पर सरदार जया कठोर चे तते निर्दई आदमी सी उस सदा अपने नोकरा नू ताड़ दा गड़ा इंकरदा रन्द पावे सरदार वरी जान दे सी के पानिक मेंट भी वेला बैठन वाला ने फेर वी उनू दिल चुराऊ आल सी नम खराम आदी केंदे रने सी नोकरा दे सबंद चे सरदारो रन्दा ख्याल सी के उनानू सदा ताड़ ना ही करदे रना चाहिद है ताजो उट्टी इठोके विराब्री ना करब्रटन वुचारा पान जान मार के सारा दिन काम करदा सी फेर सरदारो रनियं गाला चुप करके सेलन दा सी कारणे के ए था उन्नू फकीर नी दिकुल्ली नालो वदेरे चंगी मलों हुंदे सी क्योके एर्थे उन्नू टेड परंजुगा अन्न ते कदे-कदे पैन्नन नुमाडा मोटा कपड़ावी मिल जान्दा सी पर फकीर नी पासो तैवी नीसी मिल्दा पानपा में फकीर नी पासी पढ़या सी पर उदा सरीर बहुती सडौल ते सुना सी उदा गोल-गोल मुं मुले अर्गिया मस तक खावे के कोई नीसी जान सकदा कि ए फकीर नी देकार पढ़या उदी चड़ दी जवान नीने नुँ अजया सुन्दर बनाता के होली होली पेंड़ दीया जवान कुडिया निया अक्खांदा शिकार होन लगा जिस समयों खेतानु जान्दा उस विले कुडिया राच खलो के प्रेम परी द्रिष्टी नलोस वल वेख्या कर दिया सा एद दर एक होर चान चड़दा चड़दा चड़ गया एदी सुन्दरता सरलता ते एदी मिठी बोली दासर सरदारोर अधी मुटे आरती कुंदन को और ते जया प्या यो वियोनु प्रेम द्रिष्टी नलोवेख्या लगी एस कामलियोंने कई वार पान वजया समावी दित्ता के पान वस्नाल प्रेम करंदा होसला करे ते गल खुल जाए परोवचार अपनी सरलता दे कारण बिलकुल अनपेज जिसी ते सुपने विच्वियोनु मजया ख्यालूत पन नहीं सी हुन्दा हर तरह ने यतनकर करके अंत जद कुंदन को और निराश हो गई तो उने एक दिन शर्मनू के तिलांजली देके एक आंत समावेख्य के पान सिंगनू किया क्यों पान तुमेर नल्व्या करोणा चौन नहीं पाने नू दिल लगी समझया ते मांच सोचया के एक कमीर दी ती जिस पास के मैं एक सदारन नौक करां कदे एहुजा परस्ताव कर सकती है इस करके उने ओधी गल सुनी अन सुनी कर चड़ी ते उस पास से जरा भी ख्याल ना केता पर उद्धर कुंदन कोरे दे कोई उत्तर ना देन करके होर भी उतावली हो उठी ते उने फेरे से प्रशन नू दोहरा के उत्तर देन ली पान नू सौँ पाती पान अजे भी एनू मुखाली समझी बेठा सी पर जद कुंदन कोर कड़ी मुडी उनू उत्तर देन ली जिद करन लगी ता उने इक वारी बड़े गौन अल कुंदन कोर दे मुग अल वेख्या थी पुछेया के तेरा कठोर पिता इस गल नू मन लेगा कुंदन कोर ने बड़ी निमरता नालू तर देता मेरे पिता जी तो अनू बहुत चोंदे है उनना दी तो अड़े उपर बड़ी देया है इसली मैनू पूरा प्रोस है के एस बेंती नू जरूर सवी कार कार लेंगी मैं शरम दे मारे हुनती के गलोना नू नहीं आखी नाले तो अड़ी सिला लेने भी जरूरी सी पान बड़ीयां डुंगियां सोचां चपय गया उनू थोड़े समयली कुछ समझ ना आ सके उदा सेर्चकरा अगिया बड़ीयां सोच पर तो अड़े प्रशंदा उत्तर ना देना तो अड़ी आग्या पांग करनदा प्रादी बढ़नदा हैं। प्रादी बढ़नदा प्रादी बढ़नदा प्रादी बढ़नदा हैं। प्रादी बढ़नदा संद्तर ना अठिक्या प्रादी बढ़न प्रादी बढ़नदा हैं। तेरी व्याब अवत प्राण करा। पर मैं उन्हों हाला ये आक़ केई टाल देता है कि मैं पहला कुंदन कौर नूँपोछला माँ। कुंदन कौर अपने पिता दिये गाल सुन के सुन हो गए। मानों उन्हों सप सुन गया। उन्हें अपने दिल चो सोचेया की सी ते थे की हो गया, एक तब पिता दे गुसे होन दा डर, दुझे शर्म ने उदे मून बंद करता, चुप चाप सेर निमा करके सोच दी रही के की उत्तर देया थे की ना देया, इन इच पिता दी अवाज फिर सुनाई देती, उदे पिता नहीं कहा, बोल ना बच्ची, शर्म दिया इस चिकेडी गाला, जेड़ी लोग एहोजे कम शर्म कर दिया है, आं तो ओहो दुख पौन दिया है, फिर लोग की भी बिना देखे सुने के अन लग पें दिया है, कि माप्या ने ती डोप दी, फुतरी इस पाप ते, लोग निन दिया तो बच्चन ली, मैं ऐस कामच तेरी सिला लणी चोना, दस दस, तू की कहनी है, तेनू ए वरकार पसांद है के नहीं, सरदार रशपाल सिंग ने बड़ी प्यार नल कुंदर नों के हा, चंगा जे तेरी मर्जी नहीं, तो मैं उना नू क्या दियांगा, कि मैं ऐस माम संदी सुतंतरता दा हामिया, मैंनी जोंदा जिस मुंडेना लड़की दा सारी उमरली वा प्याना है, उतो बिना पुछे उदा व्या कारता जाए, तांते जिस वरनू तू पसांद करेंगी, मैं उस नाल तेरा व्या करांगा, अपने पिता नू अपने पाखच वेक के कुं रशपाल सिंग कैन लगया, वैगरू, वैगरू, बची पला, जै करड़े काम चे, जिस्ट तेरे मरंज योंड़ा सबंद होवे, मैं बिना तेरे पुछे कर सकता, कुंदन कैन लगी, पला, जै मैं किसे कंगाल जा मंगते न लगया करना चाहां, फिर रशपाल सिंग ने किय पला, तो जै क्यों करेंगी, मैंनो का कदे विश्वास नहीं हो सकता, अच्छा, जै इस तरह ही होवे, तब फिर, ए मैं किस तरह मन सकता, कि तू किसे कंगाल जा मंगते न लगया करेंगी, जै केड़ा कंगाल है, जो तेरे वल तक्कन दा होसला करे, रशपाल सिंग ने किया ए सुन की, कुंदन डरी, कंभी, अपने पिता दे चर्ण फड़ के कहन लगी, पिता जी, होन तो तुसी कहा, के तेरी मर्जी दे, उन सारी विया होएगा, फिर एक ही कहन देओ, कि हा ता ठीक है, होन भी कहना, के तेरी मर्जी नल करांगा, रशपाल सिंग ने उत्तर देता, ते जी एहू गल है ते मेरे व्याँ पांदे नाल कर देओ, मैं उसे नू चौन नहीं है, कुंदर ने जवाब देता पांदा नाम सुन दिया, सदारश पाल सिंख कम बुठे, सरीर ज अग लग गई फिर पांदी इन्नी दलेरी हुते हो, नू हैरानी ते क्रोध ओन लगा पर फेर जई बेशर्मी पर इगाल मुहों ना करनी, की तेनू फिरोजपूर्दिया उस्ताद दनिया ने एहू कुछ बढ़ा है, कुंदर न कौर ने सिक कन्या महा विद्या लेया, फिरोजपूर्ची दसुईंक तक विद्या पड़ी सी, बस बस, मेरी आखा गो दूर हो ज पर इगाल सुन लेई ताह नेर हो जाएगा, वो मांदे लड़ू प्या पोरेगा, ते नाली पिंड़च मेरी निंद्या होएगी, उपान बारे कहरे आसे, सुतंतर ता ते लड़ां प्यारांच पड़ी, ते पड़ी कुंदन को और पिता दे प्यारांच चाड़के खड़ हो गई ते बुली, पिता जी मैं साच कहनी है, मैं ता उसनाल अपने व्याबावत पक्का प्रण कर चुकी है, कुंदन दियां गलां सुनके सरदार रशपाल सिंग दे सरीर्च मानू बरूद चुट पया, अखा जों अग दे चंग्यारे डिगण लगे, ते मू रतो रतो हो गया, बुलन नाल गल वदवत जाएगी, ते ना बुलन नाल काम चौड हो जाएगा, एस करके क्रोध नू शांत करन ले, इदरो दर टेलर नर प्या, अन्तिच बहुत कुछ सोच विचारतों पिछों सरदार ने कुंदन नू क्या, मची समझाण दा जिन्ना को मेरा तान सी म ला चुकता, पर जे तु नहीं मान दी, तम्हें तेरे वरुद्वी नहीं चल सकता, ते नाई में पान नाल व्या करन तो तेनू रोक सकता, पर अपने वड़ेयां दी मर्याद दा अनुसार में निश्चा केता है कि व्या करन तो पहलना, पान अमीर आदमियां वांग कपड़ेयां नाल, शुशोबत हो के कईयां मोटरां फिटना ते चड़के मेरे कार आके मेरे पासों अपने दोस्ता दी राहें, तेरा नात्ता मंगें, ता मैंनू मनन्च कोई ना नुक कर नहीं होएगी, पर जे अजया ना कर सक्या ते मैं तेरा मनोरत पूरा करन तो असमर मेरे कारदा टुक कर खोर, अज मेरे युत्ते हाथ साफ करना चौंद है, मैं उनू गुने जाके कड़ देना, एक कह के सरदार हो रही हो तो तुर पहें, पर कुंदर नू कुछ कहन दे आवेक के फेट हैर गी, कुंदर ना कहन लगी, पिता जी मेरी ता समझ नहीं आया, तो पर हुनो रुक्या ना रह सकया, बुलिया, ओफ, मेरी ती मैनू चरौंदी है, बस बस, तु मेरी है, मैं जो चहां सो करा, की तानू पता नहीं के तिया, ते गाईं, जिते मापे देन उत्ते ही जांदी है, सु तंतर तादी हवाज पड़ी हुई, कुंदन को और नू ये ब हाँ, पिताजी, मैं तो अड़ी है, हाँ, पर एसले नहीं के तुसी मैनू खूच सोट दे, अथ्वा जिस बच्ची नू तुसी इन्ने दिना तो पाले आ, उन्नू बन के किसे दे पल्ले पा दे, हाँ, हाँ, मैं बेशक तो अड़ी हत्थां विच्चां, पर मेरा जियोणा मरना मेरे अपने हर्थां चाए, एनू तुसी किस तरा भी बंदन च नहीं राख सकते, रचपाल ने किया कि मैं बथेरा कुछ कर सकता, बस चुपरो, मेरा प्रण, मेरे प्राणा नाल रहेगा, मैं तेनू कहना कि तेरा व्या तेरी मर्जी नाल हो सकता है, पर उसे सूरज हो सकेगा, जदो पान मेरे कहे अंसार, मेरी शान बढ़ के आवे, जा जा, मेरा सेरना खा, जे तेनू अपने पिता नाल कुछ प्यार है, जे तू अपने पियो नू कुछ समय दी है, तो चुप गर के बैठी रहो, नहीं ता जे, जो तेरे जी चावे करें, पामें पान दी पक सकती देख के कुंदन रोप है, अज दीको बड़े अनांद नाल सुतंतर जीवन बता रही सी, उन्हों एस गाल्दा जरावी ख्याल नहीं सी के सुतंतर तादी सिख्या देन वळा, ते सुतंतर तादी विचारान नाल पालना करन वळा पिताई उस सुतंतर तादे उस बिर् उद्धर सर्दार रश्पाल सिंग उदे बंस सांदे बिर्च नूँ जिस नाड़ो बंसरी बजन वाले से जड़ा सनहीं पुट्टन ले उत्थे आया जित्थे विचारा पान बारों आया लक्रानू चुक चुक के अंदर जोड रहा से सर्दार बोलेया पान मेरे ना लाग। एक है के सर्दार पिछले पैरी अपने कमरे वाल मुड़ेया विचारा दुखे आरा पान भी पिछे पिछे उना दे कमरे नूँ गया बोलेया आगया रश्पाल सिंग ने किया के मैं तैनू होन रखना नी चौन दा तु मेरे करो होने निकल जा। सर्दार हो रंदा इना कहना सी के विचारे पान उपर पहाड डिक पया। उधी आखा आगया चानक नेरा चा आगया। संसार ते कोई अपन है। रश्पाल सिंग ने किया के एदा मैनू की पता जिते तेरा जी करे उते जा। जिता कोई टकाना नहीं जिता कोई अपना नहीं उसले मेरे बास भी था नहीं। हजूर मेरे ता सब कुछ तुसी हूँ तो अड़े बुए तो बिना में आज ती कोई बुआ नहीं डिठा। ते नाई मेरे विच कोई गुण विद्या है। पान ने किया। फिर टठे गुच जा। जे तेरे च कोई गुण नहीं अकल नहीं ता कुंदर नल व्या करन लें। एमें मुझ पानी पार आया सी। जादी कोड किर ली शतीरानू जफे। रशपाल सिंग नहीं किया। पान के गया के बुलिया। हजूर बे दोशे नुक्यों दोशलों दे। मेरे ते दिया करू। मैं तो डब हुआ छड के किते जमा। बस बस मैं होर कुछ नहीं सुनना चांदा। जे होर कोई था नहीं लब दी था हमने सर जाके कॉल सर्च डुब मर। रशपाल सिंग नहीं किया। विचार ये नाथ पान नुता ऐस वेले कुछ सुजदा ही नहीं सी। उधी बुद्विट कोई गाल नहीं सी आउंदी। के की करां ते की ना करां। विचारा कुछ आखंडी मुह बोलनी लगा सी सर्दार ओरी जो गुसेच लाल पेले हो रहे संतियोडी चड़ा के तरती नुकम होंदी होई बोले। जात चला जा। मैं होर कुछ नहीं सुनना चांदा। जे बोता बोलेंगा तो हुन छित्रानल कड़ देंगा। विचारा नाथ बालक जिसले सारा संसारे स्वले अंदकार दे सर्यासी फेर कुछ कहना चौंदा सी पर सर्दार ओरां बोलन दी आग्या ना देते। रूंदियां रूंदियां उदी के गीवाज गई पर स्तंतरता दे पक्खी सर्दार ओरानू उदे हालते जरावी द्याना आई ते नाई हो नाई गल सोची के उदा अपराद कित्थों दीक है वो फिर विचारे उते चप्ट के बुले जानना है के नहीं पानने रूंदिया रूंदिया क्या हजूर मैं चला जावांगा तो अड़ी आगया दा उलंगा नहीं कर सकदा पर आज दी रात रहन दी आगया बख्षो हुन संद्या हो गई है सारे दिंदा थका टुटे आते पुखा एस वेले हनेरी रात विच टे डों पुखा किते जामा राता किते रहीं एक कमेंट भी तु एथे नी ठैर सकदा रचपाल ने क्या कोई है कोई है दी आवास सुन दियां एक नौकरा हाजर होया उन् सरदार होना ने प्यार फाल ले थे कि आन दाता मैं आप ही चला जाना हुन जान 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 या यह नाम ना दियो एक है के उन्हें अपना सिर चुख्या पर मालक दे मत्थे द्याना वेक के उत्व मुड़या थे अपने कमरे वल गया विचारे पास असबाब था कुछ है नही सी इक पाट्टा होया कंबल थल्ले विचान नो इक बोरी ते तपड सी उन्हानू पहला ताउने चुकलेया पर फेर ए सोच के के मता सरदार हो रहे के ते एसले वी गुसे ना हो जान पर यह आखान नालो ने इक वरी कुंदन दी कूठ्री वल तक क्या फिर हड़ी हड़ी त थ्रू सरदार हो रांदी क्रोध दी अगनाल मुक गए सानिक वरी फेर हरे पर होगे तेजी नाल निकल पए रोंदिया रोंदिया उने क्या कुंदन ते नो चंगी तरह पता है कि मैं उकका निर्दोशा है मैंनू अज़े ती एक तेरिया गलां सुपने वांगी पास रही है ते मैं उना ते परोसा नहीं कीता पर गल टुक के कुंदन बोली इस गल्दा ही ता मैंनू भी पता है कि इस मामलेच अज़े बेकसूर है ये तु पूरी तरह मेरी गल्दा नू मान लिया हुंदा ता भी कुछ उपर अपराद दपागी हुंदा पर पान मैंनू इस गल्दा करेगी पान तु के होजा कायर मनुख है इक इस्तरी ऐस्तरा द्रिड ते दलेर होवे ते तु आदमी होके जया कायर बने शोक हुने इस नालो वदीक में तैनू की आग सकते पलाजी नू ठूएं दा मंतर ना ओंदा होवे हुंदी सापदी खोड़े चाहाथ पा सकते उन्हें पुछया फिर मैं की करां कुंदन ने उत्तर देता यतन कर इम्मत कर यतन कर नाल की नहीं हो सकता जो वनुख है में टेरी टा बैठ दिया है वो कुछ भी नहीं कार सकते ये संसार करम खेती है जिनना उद्दम करेंगा उनना ही फड मिलेगा पान वेख मेरा प्राण किनना कठिनते दुखां पर है फिर वी मैं उस विच अद्दे नलो वदी एक सफलता प्रापत कर चुकी है वेख्याई पिता जीनू एस गाली मैं मना लिया है कि तेरे नल मेरा व्याग कर देनगी पर जेडी उनने तनवान हून दी थोड़ी जी रोक पा देती है उचेती द किनना कर देता सिर्थ एक लोता दिसी या बस ओ जान गे कि पिता ने उदियां सारियां गलां सोन लें यां पर सुतंतरता दी साख्यात रूप कुंदन उत्ते उदे पिता दे डर ने कोई बोता असर नहीं केता पर पांदा ता उस आवाज दे नाली सास उख गया उन्हू इ पहिता सर्दार ने कपड़ेयां तो बारा होके पुचे, ऐस मुंडे नाल तेरा की मतलब है। तो जांदा के नहीं। तो पुट्टे हुए दिलनाल कुंदन भी अपने कमरेच जाके लम्मी पहगी। फेर वी सर्दार रश्पाल सिंग नू उस रात नेंदर नहीं आई। इस तरां दिलां दे दुखां दी चोवनाल ते नहीं वी अकुल होगे। अंग दूसरा पहला तो दी गरीमाने बड़े दलासे दते प्यार नल मूचमेया पर जद विचारे दे कड़े जानदा। सारा परसांगों ने सुनेया था एकदम क्रोध नला दीर हो उटे। कुसे नल कपड़े यां तो बार होके बोली यां तरया रंडी छड़ने यां बेशर्मा कुत्यां तो केड़ी शेखी नल इनद लेर होगे। तेरी मौत तेरी मौत तेनू वज्जा मार रही है। फिर वह भी एस शर्त तो ते के पहला अपने पितानू राजी करू फिर मैं भी राजी हो जांगा। मा जी तुसी आज इने गुस्से च के हो दूस्सो ता सही पला अगच के ओपांड नल उक के ओना बाल उठेगा। उधी मा ने गुस्से नल रत तो रत होके के है। वे बेशर्म मुंडिया जे तेरे ज एनी अकल हुंदी था तू इनने दुख ही क्यों पहुंदा। की तैनू पता ही नहीं के प्रेम परगट करन लेगी पतंगा अगदे कोल जान दा है। पर उधे नेडे जान करके यो मौद दे मुँच जा पन दा है। बुद्ध हीन गुरीव दा मीर नाल जोड नी शोव दा तू बड़ा बुरा काम केता है। कुंदन की तेरे की कुंदन दे योग तेरा मुँ है तेनू यू यह भी नहीं सुझेया। पान ने उत्तर देता। मा जी जो कुछ होना सी ओता हो गया है। पावी अगए किसे दा वास नहीं चाल साकता है। ओधी कंगाल माने कड़क के उत्तर देता है। वे मूरक मुंडेया, तू के हो जी यां गल्ला करदा है, पावी की चीज है, पावी तेरे किते हुए करमादा दूजा रूप है, जी कुंदन दी गालनाल समती पर गट ना करदा, ता पावी मलो मली तेनु करों को डौन लगी सी, ए गल मैं कदे नी मान सकती, पावी मान जी, तब फिर मैं की करा, जो तेरा जी करें सो कर, मेरे कुणों जो कुछ हो सकया, सो मैं कह चुकी है, तेरे पास कोई तेरे प्योदा खजानना था है नहीं, जेड़ा तेनु बठा आगे ख्वांदी रहांगी, मसे मसे सरदारों रंधिकार दी मेनत मजदूरी करके अपना पेट पाल दी सी, सो होन मैं तेनु अपने पास किसे तरह राख नहीं सकती, क्योंकि जे मैं तेनु रख्या ता मेरा भी इस पेंड़च रहना उख्खा हो जाएगा, माने के है, पला रहना उख्खा क्यों हो जाएगा, पान ने पुछिया, पला जाद सरदार हो ना तेनु कर दता ता फेर जे मैं तेनु आसरा दे आंगी, तो मैंनु पेंड़ रहन देंगे, एस बड़े पेच, एस मरन दे समय, मैं अपने एस जनपू मीनु चढ़के किते जाना नीचोंदी, ए आख के बुड़ी मू फेर के अपनी कुल्ली तो बार तूर गई, ते लागे एक ग्वांड अपनी प्यारी मांदा इस तरहां रुखा वरता ओवे, के पांदी रहन दी कुंदी आस उमीद भी जान दी रे, दुखी हिर्दे नाल उस कड़ी नु जिस कड़ी, ओधी कुंदन नाल गलबात होई सी, कोस्ता होया, कुल्ली विच्चों बार निकलिया, ओधे ले इस संसार ता पहला अंद का जूप हो गया सी, फिर विचारा जान दा कि थे, ओधे जीवन दी आशादा, जिड़ा दुजा फॉल सी, ओभी बुड़ी दे कौड़े बचनानू सुन मुर्जा के डिग बया, इस तरह अपने जीवन तो निरास होके होई, दर उदर फिर रेया सी, कि आड़ी गाल चेते आगे, उन्हें देल चे एवी सोचेया कि जीदा संसार्च कोई अपना नहीं, जीनु संसार्च कोई बिलोन आड़ा नहीं, ओधे जियोन दा की कम, एसे तरह अपनिया विचारां दे समुन्दर चो डुबब होया, उर्थों तुरया, ते रत तो रात सात को वाट करके, सिर्याम्रिसर आप उजाते दर्बार सा मत्था टेके, उन्हें कॉल सर्दे कंडे आखडो था, कॉल सर्दे जलनु वेक्योदी मरंदी इच्छा होर भी प्रबल हो थे, इस सच है कि मरना कै देना जा ठान लेना सोख है, पर वास्तविच मरना डड़ा कोड़ा दी करिया से, उन्हें एस विले मरं तो छुट, होर कोई रा निसी दिस्ता, एक दो वारी जीवन दी आशाने उदे पैर फड़े, उनाच बेडियां पाईयां, पर उनानु चटकदा, फटकदा, तोडदा, अमरोडदा, ग्यानी सेंग दे बुंगे दियां पॉड़ियां उ ते उत्थों बिना कुछ सोचे कड़म करके कॉल सार्च छाल मार देते, अंग तीसरा, जिस समे तो साधा नावल रंभ हुन दै, उस समे पंजाब्च रडे पारे डाकू जियोने मौड दी तांक पई होई सी, ए डाकू रियास्त संगरूर देक मौड पेंडदा वासी सी, इ उन तीक बजारांच विक दे हां, ते लोकियो दे किस्यानू बड़े प्रेम नाल पढ़दे सुन दे हां, इने अपने जीवन च बड़े बड़े डाके मारे ते सेंकडे खून के थे, कई वरी ए सजावर होके जेल दियां कोठडियांच वी नस चुका सी, परांत संगीन पढ़े अगया ते शिशन बेच्चों सजा पाके फांसी दी रसी दा शिकार होया। उजदवी लोटदा सी वड़े वड़े शाहू कारांदे आहू लोंगा सी। जो इस तरह कबरी जा रही है। गलता तू साथ चाखी है। मैंनू होने जोना मौड टक्रिया सी पर मैं मसे मसे उस पासो जान बचा के नस साया। चल मैं तेनू जिते तू जाना होते पुचाव मां। इक है के बुड़ी नू नाल ले गया ते उने जिस पेंड नू जाना सी ओस पेंड पास जाके कैन लगा। मैं होन तू जा ते आला है पांस ओर पया। मैं तैनू देना जिवना मौड मैं या। ये वेग के बुड़ी हरां देगी ते जिवने दी उदारता ते उद अजेया कर पलू सुभा वेग के उनू असीसां दिल्दी कर गई। आंग। जिवना एक संगीन डाके ते कई खून करंदिया प्राच फड़या हुया। पटे आले जेल दी। संगीन कोठडी इच बंद है। सदा वांग एक मिट्टी दे निक्के जे थड़े उत्ते जिनू खड़ी केंदिया। बैठा बैठा कई तरा नियां सोचां सोच रहा है। कि इनने नू इक सपाई कोठडी दबू अखोल के रोटी देनली अंदर आया। उसोना यार जमांदारा अज ता बड़ी देर कार छड़ी। मेरी यां ता पोखनाल अंदर आयां सुक गिंगा। जिवना बोले है। आहो जी तूता मारी गया हुएंगा। अरे दास वजे नी इदे प्राण निकल चले ने। लेफड रोटी बहुती बहुती बगवास ना कर। जिवना केंदा है। मैं आता तैनू सुबाव की गल पुछी है तो तू बखवास बखवास पहुत लागते है। तू मैंनू हो कैदियां वांग ना समझी। पता ही। ये जिवना मौड है। बहुती गल करेंगा तो कुट-कुट के मक्को बंग देू। सुपाई ने अक्खां काड़ के क्या। है वे हराम जादे उलू दे पठे। की के आई हुए। वेकता साही। मैं होने अलार्म करके तेरी केहुजी गत बणो ना। इक है के स्पाई ने खीसे चो सीटी कड़ी वजान ली मूँते नेडे किती सी के जिवने ने जिवने एक जोर्दा चपटा मारया। हत्थों सीटी खोली एक जैस जोर्दा कसोनो दी पुड़पडी चिटकाया। स्पाई उत्थी पुठाओ के डिक पया। जिवने ने वी एस समयनू हत्थों गवाना चंगा ना समझया। स्पाई दी बद्दूख पढ़के दो चार कुंदे होरो सिर्च जड़ते। स्पाई दे सिर्च फर्न लहू गण लागतेया। ते बिल्कुल भी होश हो गया। जे उने ने छेतियो दी वर्दी लाके पाली। उनकी सी जिवना एन सजया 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 स्पाई बढ़के उस वेले कुझियां दा गुच्छा ते करपयां दा बटुआ जो स्पाई दे लाकनाल सी लया के कोठडी दा बुआ बंद करके उत्तो निकल तू रया ते बिना रोक टोक जेल दे वड़े फाटकू बाहर आ गया। रात तो रात एक लागले रेल्वे स्टेशन तो गड़ी चड़के स्वेरे पॉने तिन वजे दी गड़ी अम्रिस सरा पुझा अगे टांगे ते आर खड़े सी के टांगे ते चड़के कंटा का राव उत रया। किसे चीज़ दे डिगण दी अवाज आई। एस अवाज नू सुनके जोना पिछले पैरी कॉल सर दे सडक वले कंटे वलाया। रात चाननी सी कॉल सर दा जलचंगी तरा दे स्रया सी। उन्हें जान नी जिलाके डिठा उनू तला दिया और विचका रिक दो वरी किसी आदम आदमी अपनी मर्जी ना लेना दूहां कमानू नहीं कर सकता। जित्तो तीक वेख्या गया है ये गल सच्ची है। इस वेडे पान दी मौत नहीं लिखी होई सी। इस करके ओ तलाच डुबन करके भी नहीं मुया। डुबया पर ना मुया। इक वरी ओ छाड मार दिया ही थ तले चला गया। पर पानी ने अपने सुबा अंसारोनू उपर चुक्के ले आंदा। इनू वेख दिया जियोना लंगोटा बन के ताल तलाच कुद गया। तिंगो जोरी पान नूँ खेचदा कसी ता कंडे ते ले आया। ते डच पानी पार जान करके पहला भी उश हो ग का से पान के अंदा पाई तू ए गल पुचके की करेंगा। मैं इस करके पुचदा के इस रीर बड़े चंगेपा गांकर के प्रापत होंदा है। इस रीर मिटी दा खडोणा नहीं वे जिनाचत जी कीता इस नल खेडिया। जद जी कीता फड़के तोड सुटे है। तै अंतो है की जरा दास्ता से ही जिने ने क्या। तुसी पुचके की करोगे। एक दुखी दी कहाणी सुनके तुसी भी दुखी हो जाओगे। इस गाल दी कोई चंता नहीं। मनुखदा दुख सुनके दुखी होना सुबाव गल है। पर मेरे पास वो सक्या ता जरूर ते ज कहता करांगे। जिवने ने क्या। जिवने दी बहुती कैनती पान ने अपना सारा बिलतांत आत्तु आंत थीक। जिस तरह फकीद ने दे कार्च पढ़ना। रशपाल सिंग दे कार्नोकरी करनी। कुंदन कॉरनाल बचन बिलास ते कड़े जाना थू अपनी पालना करन वल तेरा दोख ता है ही कुछ नी। कमले आर तेरी ता हमें मत मारी होई है। तो उस रता जिननी गल पेछे मरननू त्यार होगे। लोकी ता एस नालोवी बदी एककास्ट उठालन दे। पर तेरे अरगी नदानी दे काम कदे नी कर दे। ते यह जिड़ा तू कहना है के मेरा अपना इस संसार्च कोई नी पर तेनू पता नी कि इस संसार्च कौन किसे रहे। जिनने लोकी किसे नू अपना केंदे है वो सब स्वार्थी है। अपना ता मैं उनू समय दा जिड़ा स्वार्थ पावतो बिना अपना बन के दसे। पर इस संसार्च कोई है जे अपना मिल नहीं सकता, कारणी है कि सारा संसार स्वार्थ दिया दारते चल रहे हैं, जिस दिन लोकी स्वार्थ नू छट बैठन गे उस दिन संसार दा नामी दुनिया तोड़ जाएगा, बाकीरी दुख दी गाल, कि तु बड़ा दुखी है, सो साच है, जिस को लतान है, उनू टबर मित चल रहे हैं, जिस को बड़ा दारते परवार किसे गाल दा काटा नहीं, पामे उधा अपना सका मित्तर नावी होवे, ता भी दुझे लोकी तान द लाल्च करके, उधे मित्तर बनली त्यार हो जाँ दे, पानने क्या हाँ है, तोसा आचा है, पर मेरे वर चै पाग्यान उता कि तो मिल सकते हैं। अखान अनुसार जिवने ने ता किसे नो यो रस्ता दसना सी। कि नसीब है कि संसार दे सारे कम करन नल हुंदे हैं। नसीब किसे कम नो आके नहीं कर जान दे। संसार जजे या केड़ा कम हैं। जिड़ा मनुख तो ना हो सके। जहां संभव होई। एता ठीक हैं। पर इस नल कोई साधन भी ता होना चाहिए। बिना साधन तो तो कोई आदमी किसे कम नो सिरे नी चड़ा सकता पान ने के। हां एनू मैं मन्दा साधन भी तैनू दास्ता जरात्या अनल सों। एता तैनू पता लगी चुक है के सारे सोख देन वाड़ा तान है। सब तो पहला एसे दी प्राप्ती दा यतन करना चाहिए। आ मेरे नाला पहला कपड़े सुकाला फिर मैं उपादस संगा। एक है के पान नू जिवना अपने नाल लाएके अपने एक अड़े ते क्या। जिथे दे कई मेली रहन्दे सी। पान ने कपड़े लाके स्कॉाले, जिवने ने भी स्पाई वले कपड़े लाके होड कपड़े पाले। थोड़ा चेरे दर उद्दर दी अंगला होण फिच्छों जिवना उनू नाल लाके हाल दरवाजे तो बार गोल बाग चागया। उथे दो में जणे बैटके है एक पान ने क्या सुन। आज संदे अनू आठ वजे ती गड़ी ते इसलामाबाद दे रहाण वला एक सेट कराचियों आ रहे है। उथे पास कोई टाई लख दे लगपग रुपई ते नोट ते होर बहुत सारा बह मुल्ला ग्यान है। कारणी है कि ए बड़े चर्तो कराची विच खांडदा वपार करदा रहा ते होन बुड़ा हो गया है। इस करके उत्थों कामकार छड़ के कार चला आया है। मैंनू मेरे एजन्टाने पटे आले दी जेल चेस देख कराचीयों तुरंदी ते हमरे सर पहुंचन दी तरीक दे वक्त लिख पे जया से। इसे शिकार पिछे मैं जेल चुनना ठाया। पर अगे तैनू अजाई मर्दयां वेख मेरे देल च देया आली। इस करके मैं चौनना के एज शिकार तेरे हाथ लगे। सो हुन तु एक आमकार। उशाहू कार अठ वजे दी गड़ी उतरेगा। बंद गड़ी ते चड़के लोग अड़ वड़े पोलतों लंके सिद्धा इसलामाबाद नू जाएगा। ते नू पता है पोड़े थले रेल दी पटड़ी है ते वजेया उजाड़ दा पासे हैं कि रात वेले बेशक किसे कले दुकले नू फढ़के लोट पुट लेगे। कोई दाद फर्याद नहीं सुनी दी। सो तू उस लो गड़े पोलदे एक पासे होके लुकी रही। जियो ही सेठ दी बांद गड़ी उत्थो लंगेगी बस उस ते तुटके पह जाएं। सेठ बड़ा दुबला थे मरियल जेया है उदे नाल कोई नौकर चकर भी नहीं है। पहला एक डांग गड़ी आले नू तकाई। जादो गड़ियों थले डिक पाएगा सेठ गड़ी जो सेर कड़ेगा ता एक कोदे भी तकाके दोहानू था रखे। फेर उस पास जिननी नगदी नू उटाद होनगे उता लाइं। पर गैना थे होर मालस बाब आद कोई चीज ना छेड़ी। ते गड़ी नू तकके पुड़ दे थले सोट दे। पर जिस तरह तोप दे गोड़े नल सारे दा सारा कुठा हेल जान दा इससे तरह पान दा सारा स्रीर इस प्यानक गल नल हेल गया। वो काम बुठे आते डर नल कुछ पिछे हट गया। पान नू डर्दियां वेख जिवने ने उदा हाथ पाड़ लेया थे उनू अपने बल खिच के क्या। डरन दा काम नी पागाधी प्रिख्या कार। पान ने डर्दियां डर्दियां क्या तो अनू पता हुएगा के मैनू लोग दिलिदर ते कंगाल समय दिया। जद लोकी मेरे पास तानवे खन गे ता पुछन गे ता मैं की उत्तर दियांगा। वे रसदारन गाल है। कह दें मैनू तरती चो इख जानना लाप्या है। जहां होर्ब तेरे बहाने मिल सकते है। ज्यूने ने किया। क्या लोकी बहाने बनान करके जे कदे मन भी गये ता रब की कन मनेगा। उता एक विदोशे नू मारन दा दंड मैनू ज़रूर दवगा पान ने उत्तर देता। जे तेरे एहो जे नकमे ख्याल है ता तु एस संसार्च रहन दे योग नहीं है। जा जा ते किसे तीर थो ते बैठके माड़ा फेर। जा पी एक मंगे। लोका कोड़ो बेपत हो। लोका ने ये चड़का दे गाड़ां खा। जे संसार्च रहना चौन है। जे संसारी सकता है। डारना ये संसार मुड तो ये जया करदा है। आज तु अपने आंड गवांड जिन्ने वड़े वड़े सेट शाव कार वेखदा है। इना दे कार कोई कल्प विर्च जा पारस है। कि लच्मी एना दी नुकराणी है। कि इना दे पेउद्दा दे जमदे ही तान आपदारते जिमियां गंड बन के नाल लें आये सी। इना चु बहुत तेरे मेरे वरगे गरीबां दा लहू पीपी के एनने मुटे होया है। उना कोल्ड जिन्ने जेडे इनने रुपई है उन तेरे ही है। उना पास जेड़ी एननी जमीन उचारे गरीब जिमिदारां दी आज जेड़ी लोकी उना दा इनना मानवडियाई कर दे ए इवी उना दे तान दी बरकत है। उना ते तेरे ज कोई खास फरक नहीं। तेरा सरीर वी उना दे सरीर वांग मास चम ते हड़ीयां दा बनियाए। पर तेरे ते उना ज केवले हुई फरक है कि उ अपना शिकार उ दे कुई उना तो विरुद दिलेरी करे वी ता ओधी गालुते कोई प्रोसानी करदा। पान ने जिवने दी अंगल्लानाल पैप पीत होके किया। यता ठीक है पर पाप दी खट्टी ठीक नी उन्दी। पान तु बड़ा पोला है। हाथी दे दांद खान आले हूर दिखा पादले पोजन, खावे अनांद दी नेंद सौवे, अराम नाल गुद गुदे गदयालियां ते बैठे ते पैड़े तो पैड़े करम करें। पर उसकोणों पुछनां तके ते रिया कोई आख तक मेला उन्दा सास नी करता। कि किसे ने सुने है कि कोई कह सकता है कि रबने गरीबानों क्याता होवे वित उसी दबादा मेंत मजदूरियां करी जाओ। गर्मी सर्दी ते आग पाणी चे अपना लहू पाणी करके गुजारा करी जाओ। सगोए तो ती कई वारी सुके टुकडियां पर तों कदे फाके कड़के ची देनते रातां बताई जाओ। पा जे तेरे ख्याल चावे सोकार मेरे ख्याल चाता अमीर लोका ने पाप ही पाप दी पंडी पा रखी है। ता जो लोकी पाप तो डर दे कोई है जे आकामना कर बैठन जेस करके अमीरां दे सोकते आश्वर्ट फरका भी ते लोकी पाप तो डर दे कम दे फिर। पान ने क्या पर फिर भी ता अखान है कि खून खूनी दे सिर चड़िया रहन दे फिर इस तरह करनल मेरा कु कर्म लोका नू पता लाग जाओगा क्योंकि किसे ने किया कि पाप लुकाई ना लुके परगट होत जहां वै जान भी दे ना खरर ग्याना नू जियोने ने किया यहोजे ज्यान असी बठेरे कोड के पिती हुए है फोचने का सपाही हुंदे है पला उनू वेख के कोई दा सकता है के फलाणे ने लडाई चेने खून किती है असल गाले है के वी अमीरा लोकाँ दी कड़ी होई चाल है के पाप जाँ खून दे डर करके दोशी ना पैपीत हो जान दा कि लोके उनू वेख के दोशी हुंदा अंदा जला लेंदे है कम करन दा स्वाद है ता जे साप भी मर जाए लठी भी न टुटे कम जाई चतुरता ते बुद्धी माननी नल करना चाहिए दे के कम भी हो जाए पता भी न लगे जा चेती हो उन समा हो गया आट बजे दी गड़ी आँच बहुत थोड़ा फरक ले चेर रह गया चंगा जे थोड़ी आगया कैके पान उत्थो तुर्पया उदे मांच कई तरा दे विचार उठान लगे कदी सोच दा लाठी सुट के चला जावान कदी सोच दा नहीं इस तरह करना मरदान दा काम नहीं मेरे पा गांच जे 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 ना लिख्या हुनदा ता जे समय मेरे नाले दा मेल किस तरह हो जानदा ते कोई हो रूपदेश क्यों ना देनदा ये तो साप परगट हुनदा के रबदी विए हुमर्दी है जे कदी तनी अपनी तांदे नशेच मतवाला होके गरीबान अल पैडा वर्ता ना कर दे ता जे निर्दन लोकों ना कोड़ जे आ वर्ताओ क्यों कर दे पर शोक के उना नुएस काल्दी रतीवी चंता ने हुम्दी जिनात तन असी श्राबबां का बाबाते विशियां वकारां वेच रोड़ दे नियाउसनाल हजारां गरीबाते अना थांदे टिड़ांदी अग बुझ से इसे दरां सूचदा सूचदा पान अन जानवाले आंदी द्रिष्टी तो अपने आपनू बचाँदा होया होडी होडी तुरके पोलवाल जापोजा अजे तीकोदे मानच अपने पुराणे उदे ते जिवने मौड़ दे उपदेशांदा युद्ध होरे आस ताद कदे उ उदे सच विहार जिवने दे कल जुगी उपदेशांदे जोर पाजांदे उप्यानक डंड ते नर्क दी यात्रा दे डारतो पै पीत होके थर-थर कंबन लाग पन दे उदे तोर मठी प्या जांदे उदे हथांच फड़ी होई मोटी लाठी जड़ी उन्हु जिवने ने द दसे होई सब्ज बागां सुखी होन दे लोबबां दे सरदार रशपाल सिंग तो बदला लैन दी आग उदे हिर्देश बाल उट दी ताउदा मान जेड़ा जे तक पवित्तर सी काड़ा हो जांगा उदे हिर्देश सत विचार दी थां पापाब राजदा ते बड़ियां म पुल रेल दी लाइन दे उपर बड़ी दूर तीक चला गया है जो इनना उच्चा के थल्ले वेख्या मनुक नू डर लगदा है पुल नू एक सिरे तो दूजे सिरे तीक वेख्या पान एक पासे लुक के बैठिया है उनू बैठिया जे बहुत चरनी सी बीतिया के दूरों कोडे दियां टापांदी अवाज सुनाई दिती पान थर थरांदे पैराना लुटके सडक देख पासे खड़ा हुलिया कड़ी मुडी हतों चुट जानवाली लाठी नूने कूब कोटके फढ़ लिया क्योंकि ऐस विले शेतान ने उनू अपने चेले आंदी थांद दे दत बस ज्योंई बंद गड़ी कोड़ों दी लंगी पान दी लाठी दा एक परमावार कोचवान दे सिर ते करके वज्जा लाठी आनो दी खोपरीच वज्जी विचारे दा सेर पाट गया लहुदी एक तेज तारा फोट निकली चोट नू ना सहर दा कोचवान कडम करदा कोड पीच वी लाठी दाएक पर पूर हाथ जमाया अजे ओ गड़ी होते डिगनाई चोंद आसी के एक होट ठोक देती इनने च गड़ी कोड़ियां सने पोल दे हेट रेल दी लाइन ते जाड़ेंगे ते उत्थी सारे दे सारे ठंडे हो गया ते पांच योने दे उपदेश अन जिस समे दा हाल असी लिख्या है उस समे इदी हालत डड़ी खराते दोई पासी जंगले भी कोई नहीं सन जिस करके कई वरी बंगियां तांगे इतो थल्ले डिक प्या कर दे सन अंग छेमा स्वेर्दा सुहावना समय चर्दी गुट संदूरी रंगनाल रंगी कही है अमरत वेले दी सुगंदी पूर्वग मंद मंद चलन वाली हवा वक्के दिलानू अननंदत कार रही है बिर्च्छां दियां टाणियां उत्ते अनांध लेन वाले पंची एस्वेले चै चै करके व्यागरू डोगन वाद कर दे हुए संसारी जीवानू जगा रहे हैं जेडे सजन वेले दी सोबानू जान दे हानो तुरंते उठ वटे हैं पर कई विचारे दले दर दियां पंड़ विस्त्रय उत्ते उस्तल वटे ले रहे ते ठंडी ठंडी हवा दिव थपेडे खा रहे हैं हौली हौली चर्दी गुठी अकाश्ती चाई हुई लाली स्फैदी च बदलन लगी ते सूरज पगवान दे दर्शन हुए लोग अड़ दे पोड़ दे उस रातों जित्ते रात वेले कोई कल्ला दुकल्ला लंगन दा हिया नी कर सकदा अज दलां दे दल कठे हुए हुए हान जिस थान ते रात वेले कई खून कीते गए ओस थान चोखी पीड पाड़ है थोड़े चिर्नू पुलिस थे कई अफसर दे स्पाई आ गए अज कल जे हो जी पुलिस दी कारवाई हुन दियो किसे तो गुजी छे पी नहीं पुलिस थे कारणामियां तो कौण नहीं जानू जद पुलिस वड़े लोग अड़ दे पोड़ दे हेठां कई खून हो जान दी खबर सुनके आए तो ना की किता लागे चागे दे विचारे जिमीदारानू फाड मंगाया कईयानू गालां कडियां कईयान दाडियां पुटियां गियां कईयानू मार कोटाई भी खोग होई फिर संद्या विले सारे विचारे मार कोटाई खाके करोखरी दुर गे पर खुननी दा कोई भी पता ना लगया थे ना ही किसे नूँ एस गल्दी चिंता सी के पता कड़न है अंत पुलिस ने अपनी रिपोर्ट्स लेख दिता के मरन वाले सेथ दा असबाब जियों दा तेयों है ये पच्छान होनी असंभव है के आदमी कौन है क्योंकि पुल दे हिटा डिगन करके उदे सिर्दी खोपरी चूप चूर हो गई है जिस करके उदे चेरे दा कोई हिस्सा साबत नहीं लिया हाँ कोचवान नूँ कहिया ने पच्छान लिया कोच करन तो पता लगा है के एक मुसल्मान ठेकेदार पास नौकर है ते बंद गड़ी उसे ठेकेदार दी है गड़ी दा नंबर 715 B कलास है ठेकेदार अबदुल्ला दी गवाई लैंड तो एक अलसिद हो गई है के कोचवान दा नाम यूसफ सी ते ओ इस पास कोई अठ वर्यां तो नौकर सी जितो ती पड़ताल कीती गई है साका होन दा कारने हो सिद होया है के गड़ी चलोंदा चलोंदा कोचवान सौंग या ते गड़ी पुलों हेट डिक पई केस करके दो में दो में मर गए तो दो में कोड़े भी बस हो गए पला वड़े अफसरानों भी इना समाकित थे क्यों इस मामले दी खोज पड़ताल कर दे ते एक अलदा पता लेंदे के जिस मनुख पास इना मालस बाब सी उस पास नगदी भी जरूर होएगी जाने इहो जे साक्यां उते बेपरवाई करनदा इक कारने भी है के पुलसी अफसरान दी नजर्च किसे परदेसी मुसाफरदा किसे कटना वस मर जाना बिली जैंको ते दी मौत तो वदीक नहीं जापदा अंत बड़े अफसराने पुलसी रिपोर्ट पढ़के संतोक परगट कीता ते उन्हों दाखल दफ्तर करा देता इस कटना दे होन कारणे इनना जरूर हो गया के अगेन वज़े ही कटना ना हो सके इसलिपोल दे दोई पासी आदमी दे लकलक जना जंगला बनाना दा हुकम अमरे सर्दे डिप्टी कमिश्णर हो लों देता गया जिस दिन तो विचारे सेट ते कोचवान दा खून होया सी जियोना मौड बरबर इस मामले दा पता लेंदा रेंदा सी जदो उन्हों पता लगया कि इस मामले दे कागस दाखल दफ्तर हो गई है तो उन्हें एक दिन र जार कर तुकल की से अज की हो गया है तो योई जड़ा उस दिन अपने जीवन तो निरास होके कॉल सर्च डूब के मरन लकास है पर काल चकर दी चाल दे नाल नाल तू इसे जनम चापना सिरीरक चोड़ा बदल लिया है काल जड़ा मनों खेक एक एक दाने तो निरास्ता पर गटकार रिया सी अज ओही मूरांदिया थेलियां दा मालक है पान तू सोच जे तू योग जोग दे गोरकतां देच पसिया रहन दो तक की तू इन्नी छेती इस पदवी ते पहुंच जान दो बोट पान ने किया कि नहीं इस वेच कोई संदे नहीं पर जिवना पर्दी गल तू जान दे सारे फसादां दी जड़ता यहो पर्षबद है जे किसे मनुख ने अपनी वस्थाव टौनी होए तो इस पर्षबद दी बखेडे चे नाम पवे ते उस वेडे तोड़ी इस पर्नू चेते ना करे जदों ती को अपने मनोरत नो नासम पहुंच जाए बस अग पामें पांच जियोंने दियां गलां सुनके निरुत्तर हो गया पर उदी हिर्दे छून तीक यह विश्वास जियों दा तियों रहा कि पाप दी खटी दा सिटा एक ना एक दिन जुरूर निकलेगा इसलिए ए ख्याल हर वेले उदे देल चकर लोंदा रहन दा फिर उने प जियोंने उत्तर देता पान इस संसार जिनने लोग तेनू मिलनगे उनना दे जीवन देव देश वी वक्को वक्क होंगे ए विशा बढ़ा टीट है पर मैं तनू सदारन टांगनल समझा देना कि मनुख दी अवस्ता जियों जियों बदी है तियों तेव दी विचारा मिच पर मेरे हिर्देच किसे परकारदी विशेश कामना नहीं है जिदे हिर्देच लालसा नहीं उनू तांदी भी बहुत ही इच्छा नहीं मुझ मेरा काम मारता अड़ करनदा ही है मैं अपने जीवन जब ड़ड़े ड़क के मारे है पर मैं एक कम अमीर बढ़न दी लालसा ना क दे कीकती है, ना करांगा, डाके मारन दा मेरा सुबाव हो गया है, ति मैं जन्ना रुपया लुट के लिया होना, वो दा बहुता हिस्सा तेरे वर की लोड़ बन्दा दे कामना, पूरन मनुखा दे कामी होना है, बाकी रिया टेट दा सुआल, वो थड़े विच्वी पर रहा दा बहुत है चुई, बाकी जेडी अंगलां तू सोच दे, ये वेरागियां ते त्यागियां दी मात दी अंगलां, इना नो छड़ दे, तेरा जड़ा निशाना है के तू उस ते पहुंच, तू हंकारी रचपाल सिंग दी कन्या नाल वरा ब्या करा की, उस कमंडी दा जिमी, कोडे, टांगे, मोटरा, नोकर, सब कुछ बिनोना रंभ देता, हुन पान सरदार पान सिंग करके सद्या जान लगा, इसलिए असी भी हुन तो इनू पान सिंग करके लिखाने, हुली हुली शेर, अमरे सर दे वड़े वड़े अमीरा, राज करम चारियां, राय बहा राना ले दी, गुडी मित्तरता होगी, जिस पान नो किसे समय कोई पुछन वड़ा वी नहीं सी, उसरदार पान सिंग, आज अमरे सरदाएक उगा रईस समझा जान लेगा, इक दिन बैठेयां बैठेयां पान वे गल चेते आई, कि विचारी कुंदन दावी पता सिरा लेल राना चाही रहे, जेडी मेरे ले जान वारननों त्यार सी, अंतो एक दिन पर बात वेले उठके शनान पानी तो वेला होके मोटरते चड़के, राजा संसी वल्रवाना होके, ते कंटे को वेची सरदार रचपाल सिंग दे बुएते जा पोजा, पर इस्तरां कार्च जान द उन्हों हिम्मत ना पाई, वो कार पिछों दी होके बाग दे पिछवाडे दी कंद वल्लों दी लंके बाग दे दर्वाजे ते जा खड़ोता, भूहे ते पांच के ओ थोड़ा थोड़ा समा चुप चुप चुपताय दर उदर फिरदार रेया, कई परकार दियां विचारा इक फुलांदे बूटे वल नीजला के तक रही सी, उस त्यान चे नी लें सी के ओनू पांच सिंग दे आउन दी खबर दीकना हुए, जद पांच सिंग नू खुडोतेयां कई मेंट भीत गे, तक कुंदन कौर दा ख्याल ना तुटा तो नेक निका जमिटी दा रोड़ा च सिंग दे पास हाके चंगी तरह पजान के बुली, मेरे आज बड़े चंगी पाग है, जो इस तरह चानंग तो अड़े दर्शन होई, मैं की दसा, मैंनू तो अड़े बाबत जी यां पेड़ियां पेड़ियां सुआ मिलियां के, जिना नू सुनके मेरे अकले जा पाठ जान अखच अत्रू पार के बुली, सुनाओ राजी खुशियो, हाँ वैगरू दे किरपा नाल हुन चंगी हालत चांप आन सिंग कह रहा सी, तैनू हुन मेरे लिए किसे परकार दी चिंता नी करनी चाहिए, मेरे बाबत तैनू कोई की दस सकता सी, हाँ मैं समझ गया ठीक है, अस के तैनू सुना सुना के मेरे बल्लों तेरा मान बुरा करन दी कोशिश कर दे रन्दी होंगे, खैरे स्पिशली राम कहाने नू जान दे हो, हुन जो कुछ अग्ये करना है, उदा फिकर करना लोड़िये, हुन मैं तेरे पास हुए पोच्छ दां के आज तो, कुछ चेर पहल आजेडा तो मेरे नाल प्राण के पासी, कि यो तैनू चेते है, ते तू ओ ते फुल चड़ा उनू त्यार है, कुंदन के लगे, वश मेरा प्राण मेरे प्राणा नाल जाएगा, कि तो नू मेरा चेरा, मेरा रांग रूप, मेरी ओदों दे ते हून दी सुंदर ताज फरक यह नहीं दास रहा कि मैं तोड़े बिरों दी आगज साड़ साड़ के सुआ हो रही है, मेरे तरम दे रस्ते चेजे कदे लोकल आज ते पितरी प्रेम दी कंद ना हुन दी ताज में किते हुन दे, आज तुसी मेरी यां हड़ियान नू शैद मसाना चुए ख दे, एक हैं द पान सिंग नू कदे भी ख्याल नहीं सी, हुने कुंदन कौर नू डाटे प्यार नल किया, प्यारी कुंदन, बस बस, मेरे चोर कुछ सुनन दी समरताने, यह विडा रोंदा नहीं है, सुगवसी यजे खत्रे तो खाली नहीं है, इसलिए हुन कोई गाल टुक के कुंदन वो हिर्दे नल किया हां खीती है, इनना पान सिंग दा कैना सी, कि कुंदन कौर दा चेरा जड़ा हुन तो पहला, कई परकार दियां चिंता नल कुमलाया सी, कवारी खिड़ गया, लहु दीक तेज तारो दियां नाडन थानी, होठां ती उपर नू दोड गई, बड़े प्यार नल ने पान सिंग दा हाथ अपने हाथ दान चिला लिया थी किया, किस तरह थी कित्तू तीक सफल होय हो, पान सिंग ने उदे प्रशन दा कुझ भी उत्तर ना देता, हुमानी मान सोचन लगा कि कुंदन कौर दा दसां के जना, जना, जे किते मेरी नर हत्ते आते पापकर्म सुनके मेरे पास उपके ना करना लाग पई फिर मैं किसे पासे जो गवी नी रहांगा वो जी सोची रिया सी के कंदन कॉर ने उदी ठुड़ी फड़के उनुं कहा कि चुप क्यूं कार गयो कि मेरे पासो कुछ लुका रखना अचांदे हो पान कहा नहीं तेरे पास लुकाओ क्यों कि में कर सकना कुंदन केंदी फिर इस तरह चुप क्यूं कर गई पान सिंग केंदा है एमिदा की मतलब गल नो खूल की क्यों नहीं दस नहीं पान सिंग ने क्या प्राण प्यारी गल किसी नो दसन वाली नहीं डर रहा कि तू भी सुनके मेरे नल के नाना करन लग इतो बात पांसिंग ने सारा बरतांत आथ ती क कुंदन कोर नो कैसनाया कुंदन कोर स्थर्ण दी अनुखी वारतान उन्सून के संनो गी मदलभू सुख गया चेरा जो हूने पांसिंग दी सफलता हो सुनके टैक रहासे करी मुर्जा आ गया उतरभ के पांसिंग थोड़ी दूर हटके दूआ हथा नाल अपना मूँ टाक के खड़ोगे। पान सिंग भी एद्रिश्ण वेक के बड़ा पै पीत हो गया। उन्हें कुंदन कॉर दे सिसक के रोन दी अवाज सुन। तो उन्हें क्या। कुंदन रोन नाल हुन की हो सकता है। जो कुछ होना सिए हो तो हो गया। उधा जो कुछ डंड पुक्त ना पहेगा उन्हों खुशी नाल पोगा। पर हथा कोई खुशी नाल नहीं वेवसी नल हुई है क्योंके उच्ट मेरे को ब्ल दूड कोई उपा नहीं सए। जिसनल मेरी तेरी कामना पूरी हुंदी। जिसनल मेरी तेरी कामना पूरी हुंदी। जिसनल मेरी तेरी कामना पूरी हुंदी। उदी चमक जा पई तुरंती कुंदन को और ने अपने हत्थां की नुमों तो हटा लिया कई खून तागे मेरे लिए हो चुके है और की होईगा विदातानू जो मंजूर सी हो गया ते अगे लिए जिस तरह उदी इच्छा होईगी उसे तरह दोहानू चलना पएगा पांसिंग ने किया की यह हो तमें के ना कि बीद गई गलनों मूर्मुर चित्थे करकी अपने आपनों साडन नल की हो सकता है पांवे पांसिंग दिया गलां समय अनुसार सदार अंसान पर एक अलड़बालडी उत्थे नर हत्यादा की हुजा परबाप पह सकता है पामियोधी पिता अज्जाधी दी सिख्या नालय उदी पालणपोस्च ना किती सी पर खोन दा नाम सुणके कुंदन कॉर दा इस्तराइक काबर जाना कई कोई अश्टरज गाल नाई सी कुंदन कॉर विचारीक अथा पलें खोन दी गाल सुनके पीद हो चुकी सी तो जदोने पान सिंग नूँ आतम कात करन पर तुलिया वेख्या था हूँ अपने अपनों संभाल ना सकी उनने क्या वेख्यो तो अनू मेरी वलो चिंता करन दी कोई लोड नी मैंनू जे कोई डार है तके वल तो अड़े लई है के तो अनू इस हत्या दा फाल जरूर मिलेगा जिनू याद करके मैंनू कमबा चिड़ करन दे उनको ये जेया उपास सुचना चाहिए दाए के जिस करके वाई गुरू दे धरो एस हत्या दा तो अनू करड़ा डंड ना सेना पई पान सिंग ने किया कि मैं इसली त्या आ रहां तो मैंनू जो कहेंगी मैं करांगा कुंदर ने किया कि मैं वो ड्रिया लोका तो सुने है कि ज़र किसे निर्दोश आदमी दी हत्या हो जाए ता हत्या करन वाला जो ठीक अदी रात नू जे उस हत्या करन वाली थाए जाए तो अनू अकाश बानी सुनाई दिन दे जिस तो पता लाग जन्दा है कि वह ग्रुवनू की डंड देना चन्द है बस तुसी आज जी अधी रात नू उसे पोड़ते जाना ते जो कुछ सुनाई देवे आके मैंनू दसना फिर उदे अनुसार काम कीता जाएगा अच्छा हुन मैं जानी है कि पता जी नू दे आउ कई प्रकार्दियां विचारा नालो दा सेर्चकरा आ रहा से वो अपने सौन वले कमरेच जाके बिना विचाई कीते मंजेते लम्मा बैगया नौकर नौकरानियां सब वारुवारी हाजर हुए पर उन्ने किसे नू भी अपने पास ठैरन नहीं देता नाली उनानू आख दे कि जाती कि मैं बुलावाना मेरे पास कोई नाई संधियां मिले पांच सिंग दे मितर भी मिलना आई पर उस दिन उनानाल भी ना मिले उपचारे बेरंग वापस मुड़ गये उदे मांचे स्वेले की की गला उठ रहें यां सान उन्हों ही जानदा है कड़ी मुडी मंजेते कड़ी मुडी ठंडे होके पर दासी यो कुछ देर बाद हंजवांदे तुपके डिग पेंदे इस तरह आत्मक पीड नालो दे उस दिन दा बाकी हिसा भी बता देता सूरज पगवानस्त हो गये होली होली नेरा रम्र हो गया इसे तरह हुद्या हुद्य अद्धी रात हो ग कि बूँ बार हो गया नौकर लाल टन लेके तुरन उतियार सी पर पांसिंग ने उन्हों इशारे नल मना कर देता वो जित्थे सी उत्थी खड़ा रह गया पांसिंग ने गवांड तो नजर बचा कि हुली हुली लोग अड़ दे पुल पांचिया इक ता प्यान खनेरी रा अपनाली अपने मुँ खून दियां गलां करना लागतां दे उस थां ते पहुंच के पांसिंग दा हिर्दा कंब उठया कंबन लगा उदे कनाच सरसराहट जी आई उदे आत्मा उते डरने का स्चर्ज पर बाप पाया उदे दिल चापने आप ये गलां आई आई के पांसि के पुलिस नो इस खून दा पता नहीं लगा ते उपनी रिपोर्ट वेच खून किसे नहीं किता सबोना दी मौत असाब धानी करके हुई है पर वैगरू दा जान दा है पांसिंग जिस तरह तू अपने करो आई हैं जिस रस्ते तो आई हैं उस था ते बठा कोच वांते बढ़ बना है जिस तरह उदे ताननों लेके तू रफ्लू चकर हुए हैं इस सब कुछ रब पासो गुजाने चे तेरा कराब सब को जान दा हैं पांसिंग ने बठेरी कोशिश किती के उन्हों एहो जेंगा ड्रॉनियां गलां पुल जान परजिया ना हो सक्या जियों जिय कोचवान ते रही डिक के सदा दी नेंसुत्ते शंत उन्हों सारे ख्याल साख्यात रूपतार के अखा अगे दिस्सन लगे जिस परकार उस दिन लट्धी दी मार खाके सेट ते कोचवान ने तड़फत तडफे जाना देतेयां से उसे तरह जोना नों फेर वे खन लगा उन पान सिंग नुए हुँ मालूम हुया मानु अकाश दे तारे जी उस वल के नाम परी नजर नलता करे है। अकाश दे नाम परी नजर नाम परी नहीं सी। खेमा करन बाला है। किरपा करके मैंनो दस केस कोर अपराद दे बदले की डनड़ पुफतना पायेगा। इस वले पैपी थोन दे कारनों इनना निर्बल हो गया जित्थे डिगया सी उत्थी पेया रहा है। मानू उदा सेर उत्थी गड्या गया लखा मना दा पार उदे सिर्थी रख देता सेर संग सुक गया अखा आगे नीरा छागया उदे कन्ना अंदर मानू इंजन चलन लगे सुद्ध बुद्ध जान दी रही इस से बिहोशी दिये वस्था चोने यों परतीत होया मानू उनू क या आख रहा है ये नर्दाई होनी जे मेरे जरावी शक्ती हुन दी ता मैं तैनो नाल चल के वखा देंदा के मेरी बिर्द माता पतनी ते मेरी परवार के हो लोकी किस तरह मेरे वी छोड़े च हाई हाई करके विल करें हैं कोच वान दी इस तरी अज कई दिना तो निराहार पई होई है निर्दाई तु सानू दोहानू नहीं मारे है सुगो साड़े नाली तु होरवी कई प्राणियां दो खोन कर रता है उदा बदला पर मात्मा तेनू अवश देएगा इस तो बाद ही उन्हों सुनाई देता हाँ हाँ ये दा डंड इनू अवश मिलेगा आज तो चाली वरे बाद ये अपने की तेदा फाल पाएगा इस तो पे छो कई कंटे चप चाप प्यार है फिर होली होली उन्हों होश और रम होई उदे सिर्दापा अरुत रहा होली होली उन्हें अखां खूलियां पर फिर बंद कर लियां ती जीवार उन्हें बड़े होसले नल पासी वेख्या जाद उन्हों कुछ भी नजर ना पया तो तेजी नल उठके दोड़े उस वेड़े डर ने उस च बेयंत बाल पाता से इस डर ने होनोंनों इनना बाल परदान कर दता कि उचेती नल दोड़के पोड़ दे उपर आ गया फिर सरीर ते कपड़या नू लगी म चिंता ना करके उफेर उठके पजन लगा इस वारी उदे पजन च पेलना वर्गी तेजी नहीं सी कारन के चोट लगंदे नाली उदे पैर नू मोच आगी सी व अपनी एस चाल नाल दोड़ दा जे थोड़ी दूरी पुझा सी के सामन एकमन नू खौंदा उनू दिखाई है से जिस रात पांच सिंगती रातों कारोंकला निकला या सी उसराद जोनावई पांच सिंग usi मायां तय लांग द scrolling विप मिम उलना आ सब दाए पर उनु कुछ उदास वे के बुलाना योग ना समझ के नाल दी बैठक विच बैठके उदा हाल हवाल देखता रहा रात नू भी उने पान सेंग नू कुछ ना किया इस सोचके उदी तब यह ठीक हो जाएगी फिर इस पास हो दास सीधा कारण पुछ लाएगा ति यता योग उपदेश देयांगा जद अधी रात नू पान सेंग अपने करोंट कला निकलेया नौकरानू बड़ा स्चर्ज होया जब तो सारे नौकर होय सी तब तो न अपने मालक दाजी मालक दे जई हालत कदे नी सी वेखी ते नाहीं आजवर गा रुखा वरता हो कदे पान सेंग न मालक दा शुब चिन तक सी एस पासो मालक दे जई ही वस्था वेखी नाली उफ पहला ता जाके सौं रहा पर फिर कुछ चिर पिछों सिद्धा सरदार्ते आंसेंग जियोने मौड ने अपना नकली नाम सरदार्ते आंसेंग रख्या सी क्योंकि उदा असली नाम ता बड़ा हाल कै सुना है तिस त्यान सेंग मतलब जूना मौड ने उसे विले कपड़े पाय जिस पासे पांच सिंग दे जानदा हाल सुने आसे उसे पासे तुर गया हाथ फड़न दे नारी जूने नू जूने ने पुचया तो इन्नी रात किते गया सी जूने दी वाज पच्छान के पांच सिंग दी फोश ओड़ गे क्यान लगा पुड़ते गया सी जूना कैना क्यों पुड़ते ऐसे विले की कम सी पांच सिंग कुछ ठटम बर के बोलिया अज दे दिन नू कुंदन कौर दे कार गया सी उदे क्यान अनुसार पुड़ते गया सी जिस करके पता लग जाए क कि परमात्मा मैनों इस पाप दे बदले की दंड देना चाँ मैं। ओ, मैं ता देनू बड़ा स्याना समझदा सी, पर तू ता नेरा गवारी निकले हो। कि तानू इनी पता के साड़े देश दियां तीमियां विद्ध्या दे कारण किनियां निगर दियां जा रही हैं। उना दी कही पैड़ी दश है, पामी कुंदर नू उदा प्योवने बठेरी विद्ध्या पड़ाई है, तेरे कथना नू सार उंजवी स्यानी हैं। पर उदे दिल दिमाग चो तीमियां दे दस्से हुए, यह उजे परमजे तक नहीं गए। इस गल दाए फाड़ा है कि उन्हें तेन्हों जया करन लई कि है, वो मूर्खा तेन्हों पता है कि हून सारी गल मिट मटा गई है, खून हो जान दी गल किसे नू ख्याल तक नहीं। फिर जाई गल सोच नहीं कि अपने पेरी को आणा मारन वाली गल नहीं। अच्छा दास इस मूर्खा दा की फड़ मिलें। जो कुछ होया सिपान सिंग नहीं कह सुनाया। हास के जीवने नहीं कहा वाँ, बली हारे जाए तेरी अखल तो, उशो दाया। ज़त आदमी मार जान दाया। उधा पिंजर ता इत्थी रह जान दाया। फिर उथे कीसी जी ने तेरे नल गलां की तीया। तेनू दुरका रहा। तेरे पस्सों बदला लेन दी तम घी दिती। कि तू इना भी ना सोचेया के उना दा सेरता तू डांगना टोटे कारता सी ते उना दिया लोथां पोलसने दब सारतीया। उन तीको ना चे लखां कीड़े पैके उना दे स्रीरानू चटम कर गया। दूजी गाल जो तू कहनना है के हो मैनू रभ वलों वाज आये। कि तो तेन वे नीचे ती रभ कि तूआ मिलिया। वाओ मादया सूर्मया। असल काले सी के तेरे हिर्दे दी निर्बलता नहीं सारे नक्षे तीरिया खांगे लियां दे सी। पांध जिंगनी किया पर आत्मा ते परमेशर पास पॉंच दी ए ती उन्हादी भी पॉंची होईगी। जिएवना के तेन रभी कौन के तेन आत्मा ना किते जान दी है ना होंदी है। मुनुख पशू पंची है। सब संसार्ची जम दी है। कई परकार्दी बखख वाक्राम करके यह समा पाक्यों मिट्टी रोल जांदी खुना पोसी शमाप्ति हुजांदी डालि के विचार भी इथा रह जांदी तु समयदा कि अकाश नहीं कच्छाते है ते जिति बड़ी सोणी रतन नाल जड़ी अता हता रभ मेठंदी तो आत्मा विश्वास कर लंदी तरक बतरक करंदी शक्ति उना च नहीं हूंदी सो मुक्क दिकाली है कि जो कुछ स्वरग नरक जा पाप उन्द फाल उए त्थे देस जनम चो हो जांद है पांच सिंग केंदा परमेशर दी लीला नू समझन दी बुद्ध मेरे ज नहीं उदी लीला जाद बड़िवडे रिशी मोनी ते अवतार नी लख सके मेरे त्वाडे की मजाले इना दोहां दी गलबात जी मुकी नहीं सी कि पांच सिंग अपने मतां ते पौंच गया अंग नौमा जिस तरह निरास्ता हनेरा फैलाउन वली हुंदी है उसे तरह तान नालूस हनेरे दा नासो जन्द है इस कल जुग दे समेच तान दी में मैं नी वद गई है कि जिदा कथन करना ओक है आज पांच सिंग दे अंदर पहार खूब चैल पहल है परेदा देल अजे तीको ना मया तारियन ना बोला वर्गा नीच नहीं होया इदी अंदर आज देया तरम पे सच्चाई दी कुछ कुछ चलक बाग किया उदी पालणा करन वाली पिखारन माताने पामे बड़े बेवक्ते उनु तका देता सी फेर वी उदा प्यार पांच सिंग दे देल चो नहीं गया उनु जेवने मौर दी सिख्या अनु सार्तान प्रापत होया सी एक दिन आके अपने गरीबनी मातानों मिलिया थोड़ा चेरता उने उनु खर्च लई रुपाए देते पर कुछ दिना मगरों उनु अपने कारी ले गया ते उत्ती यो बड़े अरामनाल अपना जीवन बतीत करन लगी जिस दिन तो पांच सिंग कुंदन कौर नो मिलके आया सी उसे दिन तो इक वरी फिर कुंदन कौर दे दर्शन लई उदा दिल तड़ परेया सी पर कई कारना करके हुंती को उसनाल मुलाकात नहीं सी कर सके एक दिन दुपैर विले जद अकाश ते कुछ बदल चाये सी तुपते चांदी आप विच खूब नठा पजी हो रही सी अजय समें पांच सिंग पर शाददा चाके बैठक चाया ते नोकरतों कोडा कसवा होते चड़के हुली हुली राजा संसी वल तुर्पया सरदार रशपाल सिंग देकार दे नेड़े पजा कोड़े तो उतरकलोता कोड़े नू छटगे आप मकान वलवदिया कोल पहुंच के उन्हें डिठा चुबारे दी खिड़की खुली हुई है सरदार साभी कराम कुर्सी ते लेटे पुस्तक पढ़ रहे है कुंदन खिड की तो सिरकड़ी बागवल मूं के ती कुद्रत दे द्रिश वे करी है जद पान सिंगों दे नेड़े पजा दोहन याखा चार हो गयां ते कुंदन खिड उठी तुरन तो उत्थो निकल के करोंबार आई बड़े प्रेम ते उत्षा नल पान सिंग नू मिली फिर उनू नाल लेके पिछवाड़े ता चकर लांदी बाग्च जा पांची दो में संग्णें बिर्चांदे विचका अरपईक बैंच दे बैठ गए कुंदन को और कहन लगी प्रान प्यारे जिस दिन दे तुसी मैंनू मिले हो ते मेरी समती अनुसार काम करंदा प्रोसा देखी गए हो उसे दिन तो मैं तो अड़ा रावेख रही है पावी अज तो कदेवी ना नुक कर नहीं हो सकती कारने कि मैं तेरे लेई तेरे ही उत्षा देन करके इस राद राही बनिया फिर मैं उत्थे की कणना जान्दा पर समना बड़ी ओकड़ा करना प्याय है मेरी जानते आबने सी राची पैर नूसाट भी वाज़़ी सी कुंदन कौर ने किया कि निर्संदे काम बड़ा कठन सी उत्तो समाध्धी राद परकी कर दी ये तो छुट मैंनू होर की रा ने सी देशता पान सिंग ने किया कि मैंनू किसी ने कोल आके था नहीं किया ते नाई में होश्च सी डिग्याई डिग्याई मैं वेगरू दे चरनाच प्रातना की थी थोड़े चरविच्छो मेरी कनाच आवाज आई आज तो चाली वरे बाद तैनू इस पापदा फालपो गणा पाई ला और इस पाप ता प्राश्चित करावानागी मैंनू पूरन आउसए कि दीन दुनी दे पाशा गुरू नानक देव जी जरूर्झे अपने बिर्ट दीलाज रखने प्रान पिया रड़े जी हौन तुसी मेरे पिता जीनो के प्रान प्रणी सिक्राओं पांसिंग के प्रान प्रान प्यारी तनू पता है कि जस तरह जब जो उसे करना पहरा बहुत है पर पता नहीं तेरे पित पास जान तो क्यों मेरा दिल डर रहे कुंदन के लगी तुसी के हो जे में नोखो इना डर तो अनू के थो आ गया मैं तो अनू प्रोसा दुआ नहीं है कि तुसी अपने सजना में तरह सैथ साज ताज नाल आके मेरे पिता जी नू मिलो उना दिया अंगलना उना नू चेते कराओ इधर मेरे पासों भी जो कुछ हो सकेगा मैं कराएंगी इननू कदासी ने आके कुंदन के अभी बिजी तुन पिता जी साथ दे है सत बचन के के बड़े प्रेम नल पान सिंग नू विदा करके कुंदन दा सी दे नाल अपने पिता पास गई इधर खुशी थे उत्शान अल पर फिलत होके पान सिंग भी हुल